दिल्ले के मुख्य मंत्री और आम आद्में पार्टी के सयोजक अर्विंद केजिवा निकार है कि अमीर देशों में सिक्षा फ्री है मुझे बहुत दुख होता है कि हमारे देश में फ्री सिक्षा को ये नेता की फ्री के रेवारी कहते है ये देश अमीर इसले बने हैं क्योंकि ये फ्री सिक्षा देते हैं अगर हर भारतिय को अमीर बनाना है तो भारत के हर बच्चे को अच्छी सिक्षा फ्री देनी होगी तब मिलनाडू के कोयम बटोर में रविवार को एक कार में हुवे विस्पोर्ट के मामले में पाच लोगों को गिरफतार किया गया है पुलिस ने ये जानकारी दी है। पुलिस ने पताया कि रविवार सुपेकार में लगे सिलेंडर में विस्पोर्ट होने से उसमें सवाल जोमिशा मुबीन की मौत। पुलीस ने घटना के बाद कार में पोटेशियम नाइट्रेट जैसी किसी प्रदात के रखे होने की जानकरी दी जिसका इस्तमाल देशी बम बनाने में किया जाता है। पुलीस ने मंगलवार को ये जानकरी दी पुलीस अधिशक कूवर अनुपम सिंग ने मंगलवार को बताया कि तीर्व थाना शेतर के एक गाउ की रहने वाली बारा वर्शिय एक लड़की पिछले रविवार को कुल्लक खरीदने के लिए घर से निकली थी मगर वापस नहीं लोटी जिसके बाद परिवार के लोगें उसकी तलाश शुरू करती उन्होंने बताया कि आतिति ग्रह के चोकिदार ने रविवार रात लड़की को खून से लटपत हालत में तडपते देखा और पुलीस को सूच ना दी गटना स्तल पर पहुची पुलीस ने लड़की को फोरण अस्पताल पहुचाया जहां से उसे भैतर इलाज के लिए कानपूर भीज दिया गया फिलिपिन्स के एयरपोट को आशिंक तोर पर खोल दिया गया है सुमवार को इसे कौरियन एयर के एक विमान के बारिश के कारण रणवे से फिसलकर घास के मैदान में फस जाने क के कारण बंद कर दिया गया था विमान में सवार 162 यात्रियों को चालक दल के 11 सदस्यों में से किसी को चोट नहीं आई थी यात्रियों को विमान से बहार निकलने के लिए अपातकालिन दरवाजे का इस्तमाल करना पड़ा था अमेरिका में जो बाइडन प्रशासन ने विदेश सेवा की वरिष्ट अधिकारी एलिजबेट जोन्स को भारत में अमेरिकी दूतवास में अंतरीम फ्रभारी राज दूत न्युक्त किया है ताकि दुनिया में सबसे अधिक मेंत्वकून दिबक्षे भार साजेदारी को आ ट्रिसिया ए लसीना नई दिली में अमेरिकी दूतवास में प्रभारी राज दूत है उन्होंने 9 सितंबर 2021 को कारेब्रार ग्रहन किया था रूशी सुनक की ब्रिटेश प्रदानमंती बने जाने पर जपान की सरकार ने ब्रिटेन की नई सरकार के साथ बहतर रूप से काम करने को लेकर प्रतिबंदता जदाई है जपान की चीफ कैबिने सरकेर्टरे ने का है कि हम अंतराष्ट्य समुधाय के सामने मोजू चुनोतियों पर साथ काम करेगे महराष्ट के मुंबई शहर में दिवाली पर 26 विबिन जगाओ पर पठाकों की कारण आग लगने की घटनाएं सामने आई है हाला कि दमकल विबाग का कहना है कि इन घटनाओं में कोई भी घायल नहीं हुआ है पिछले तीन दिनों में दमकल विबाग को आग को लेकर 70 कॉल्स आई है कॉंग्रेस नेतर जैराम रमेश ने का है कि आज भारत जोडो यातर का 48 दिन है इन में से 41 दिन यातरा चली है अब तक 1270 किलोमेटर मतलब एक टीहाई हिस्सा पुरा हो चुका है और चार राज्यों में 18 जिले कवर हो गए है गुर्वार को याता फिर से तेलांगाना के महभूप नगर से शुरू होगी दिलांगाना के बाद महाराष्ट के नांदेड में जाएगी और 16 दिन राज्य में रहेगी राहुल गांदी 31 अक्टूबर को हैदरबाद में प्रेस कॉन्फरेंस करेगे जैराम रमेश ने कहा है कि 20 फरवरी को हम भारत जोड़ो यातरा के कश्मीर पहुचने का अन्वान लगा रहे है कश्मीर में जाकर 20 से 25 फरवरी को भारत जोड़ो यातरा पूरी हो जाएगी अमेरिका की उप राष्ट पती कमला हैरिस ने कहा है कि वे इस पत्पर पहुशने का शेरिय अपनी भारतिय अमेरिकी मा के संपर्ण, दिर्ड, संकल्प और साहस को देती है हैरिस भारतिय मूल की पहली अमेरिकी उप राष्ट पती है वाइट हाउस में राष्ट पती जो बाइडन और उनकी पतनी जील बाइडन की मेजबानी में आयोजित दिवाली समारों में 200 से अधिक प्रक्यात भारती अमेरिकों की मौजूदगी में उन्होंने कहा उनके संपर्ण, गिर्ल, संकल्प और साहस के कारण ही मैं अमेरिका की उपराष्ट पती के रूप में आपके सामने खड़ी हूँ अरुनाचल प्रदेश के इटानगर के नाहार लागू मार्केट में मंगलवास सुबे करीब 700 दुकाने जलकर खाप हो गई आग की ये खटना कैसे हुई इसका सही कारण पता नहीं चल पाया है वही दुकानदारों ने आरोप लगाया कि जिस जगह आग की ये खटना हुई है वहाँ से दमकल का ओफिस महद 20 मीटर की दूरी पर है इसके बावजुद दमकल विबाग एक भी दुकान नहीं बचा पाया रूस और युकरेन के भी जारी युद को 9 महीने हो गए है इसके बावजुद दोदो देशों में जंग रुखने का नाम नहीं ले रही है इस भी जर्मनी के राष्ट पती मिय युकरेन के दोरे पर कीव पोचे है उनका दोरा ऐसे समय हो रहा है जब रूस परमानु बम गिराने की धमकी दे चुका है सीतरंग तुफान के कारण भारत के पूर्व उत्तर राज्जों में आज जम कर भारिश होगी मौसम विबाग की ओर से चेतामी जारी की गई अरुनाचल प्रदेश असम मिघालय नागालेंड आज तेज पारिश दर्ज की गई इसके साथ ही असम मिघालय मिजोरम और तेज हुरा में तेज हवाई भी चली इनकी रफताय 45 किलोमेटर प्रतिखंटा तक होने का अन्मान लगाया गया केंद्व स्वास्त मंत्राले के और से जारी रिपोर्ट में पिछले 24 गंटे में कोरोना के 862 नए मामले सामने आये हैं इस दोरान 1503 मरीज ठीक हुए फिलाल देश म में एक्टिव केस किसंग्या 22,549 हो गई है भाराश में भारी बारी से किसानों को रहत मिलती नजर नहीं आ रही है राज्य में हो रही बेमोसम बरसाथ से फसलों का बड़े पैमाने पर नुपसान हो रहा है कई जिरों में पिछले कई दिनों से हो रही लगाता है बारिश क पसलों के खराब होने से किसान परिशानी में है प्रमुक रक्षा अध्यक जनरल अनिल चोहा ने सुमवार को जमोकश्मी के राजोरी सेक्टर में अगरीम चोक्यों का दोरा किया और शेतर में तैनास यानिकौन से कहा कि वे अभियान कर तयारियों को बनाये रखे जनरल चो शेतर में चुनोति पूर्द इलाके और मौसम किस्तिती के बावजुद रक्षा बुनियादी धाचे के विकास और अभियान गत तयारियों की भी समिक्षा की पयान में कहा गया है कि सीडियस ने सैनिकों को संभोधित करते हुए सेना के साहस और वीरता के समृद्ध परंप के दोर से हटने की घोशना के बाद सुनक को कंजरवेटिव पार्टी का ने विरोध नेदा चुन लिया गया सुनक 210 वर्षयों में ब्रिटेन के प्रधान मंती बनने वाले सबसे युवा नेता होगी ब्रिटेन के पूर्व वित मंत्री सुनक एक धर्मनिष्ट हिंदू है और वह लंदन स्थी 10 डाउनिंग स्ट्रीट में प्रविश करने वाले हैं वह 28 अक्टूबर को पीम पत की शपत ले गई मैमार की सीना द्वारा की गई हवाई हमलों में गायकों और संगितकारों सहीत 80 से अधिक लोग मारे गए जो काचिन जाते अलप संक्यक समू के मुख्यार राजजीतिक संगटन के एक वर्ष गार्ट समारों में शामिल हुए थे काचिन कला संग के एक परवक्ता ने बताया कि रविवार रात हुए हवाई हमले में 80 लोगों की मौत हो गई जबकी लगबक सो से अन्य लोग खायल हो गए उन्होंने बताया कि समारों स्तर पर सेन्य विमान से चार बम गिराए गए थे यह हमले ऐसे समय हुए जब तीन दीन बाद दक्षिन पूर्व एशियाई देशों के विदेश मंत्री मयमार में व्यापक हिंसा पर चर्चा करने के लिए इंडोनेशिया में एक विशेश बैटक करने वाले है बहरत्या रेलवे ने मंगलवाय को चलने वाली कई गाड़ियों को रद कर दी इनमें कुछ गाड़ पूरी तरह से कैसल है तो कुछ को आशिंग तोर पर रद कर दिया गया है इन ट्रेनों के लिस्ट में 207 गारिया शामिल है इन 207 ट्रेनों में 172 गारियों को पूरी तरह से रद कर दिया गया है जबकि 35 ट्रेन आशिंग तोर पर रद है ये सबी गारिया देश के अलग-अलग स्टेशन से चलने वाली है इन शेहरों में पूने, नाकपुल, पठना, पठानकोट और जोगेंदर नगर जैसी स्टेशन शामिल है घरेली शेहर बजारों में सकरात्मक रूप के बीच रुपया मंगलवार को शुरुआती कारुबार में अमेरिकी डॉलर के मुकाबले 26 पैसे बढ़कर 82.62 पर पहुँच गया अंतरबैंक विदेशी मूद्रा व 26 पैसे तेज था रुपया पिछले कारुबारी सत्र में शुकरवाय को डॉलर के मुकाबले 9 पैसे तूटकर 82.88 पर बंद हुआ था गुजरात के वरोदरा में सुमवाय को पटा का खोड़ने को लेकर दो गुटों के बीच खुनी संगर्श हुआ मामुली कहा सुनी से शुरू हुई इस विवाद देह दोनों पक्ष दूसरे के उपर फतराओ करने लगे थोड़ी ही देर में हालत इतने खराब हो गए कि भीड दुकानों और वहनों में आगजनी करने लगी कहां जा रहा है कि इस दोरान एक पक्ष के लोगों ने पैट्रोल बंब से भी हमले किये ये वारदाद वरोदरा के पानी घाट इलाके में मुस्लिम अस्पतार के पास का है सूचना मिलने पर मौके पर पहुची पुलीस ने इलाके में भारी संक्या में पुलीस बल को तैनाती कर दी पुलीस ने अभी तक 19 लोगों को हिरासत में लिया है और उन से पूछताच की जारी है